नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे और हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। तो आज मैं फिर से आ गई हूँ आप लोगों के बीच एक नए रेसिपी के साथ। अगर रेसिपी पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो आज हम बनाएँगे आलू और प्याज से बहुत ही टेस्टी और अलग तरीके का नाश्ता। उसके लिए यहाँ पर हम दो कच्चे आलू लिए हैं, इसका छिलका उतार कर हम अच्छे से साफ़ कर लिए हैं और दो प्याज का छिलका उतार कर इसको भी अच्छे से साफ़ कर लिए हैं। तो यहाँ पर हम एक बाउल में पानी लिए हैं और एक ग्रेटर लिए हैं। तो सबसे पहले हम आलू को कद्दूकस कर लेते हैं। तो इसी तरीके से हम सारा आलू को कद्दूकस कर लेंगे। इस नाश्ते को बनाने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता है, बहुत झटपट से बनकर तैयार हो जाता है। तो इसी तरीके से हम सारा आलू को कद्दूकस कर लेंगे। तो बातों बातों में हमने सारा आलू को घिस लिए है, देख सकते हैं कितना आसानी से हो गया है। तो इसको हम दो से तीन पानी धोकर अच्छे से साफ़ कर लेंगे, जो इसमें स्टार होगा वो निकल जाएगा, देख सकते हैं। तो दो से तीन पानी धोने के बाद देखिए हमारा आलू बिल्कुल साफ़ हो चुका है, जो इसमें स्टार था वो निकल चुका है। तो सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे। तो यहाँ पर हम एक बाउल लिए हैं, इसी बाउल में हम आलू को डाल देंगे। तो सारा आलू को हम बाउल में डाल दिए हैं और प्याज को हमने बारीक काट लिए थे तो उसको भी डाल देंगे। तो दो हरी मिर्च को हमने बारीक काट लिए थे उसे भी डाल देती हूँ और थोड़ा सा हरा धनिया के पत्तियाँ डाल रहे हैं और थोड़ा सा हम अजवाइन डाल रहे हैं, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और थोड़ा सा सबूत जीरा डाल रहे हैं और आधा चम्मच हम लाल मिर्च के पाउडर डाल रहे हैं और यहाँ पर हम थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल रहे हैं, इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। और थोड़ा सा हम काली मिर्च के पाउडर डाल रहे हैं और यहाँ पर हम थोड़ा सा कूटा हुआ जीरा का पाउडर डाल रहे हैं और यहाँ पर हम आधा चम्मच नमक डाल रहे हैं, आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। और सब कुछ डालने के बाद हम इसमें तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर डालेंगे। आप आप इसके जगह चावल का आटा या अरारोट भी डाल सकते हैं, लेकिन हम कॉर्नफ्लोर डाले हैं तो हम तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल दिए हैं और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद हम चम्मच हटा देते हैं और हाथों से मिक्स करेंगे। इसमें बिल्कुल अभी पानी नहीं डाले हैं तो थोड़ा सा पानी हम इसमें डाल देते हैं ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए।
तो हम दो चम्मच पानी डाल दिए हैं और अच्छे से मिक्स कर दिए हैं, देख सकते हैं। तो चलते तो चलते हैं गैस के पास। तो गैस पर हम एक तावा चढ़ा दिए हैं। अगर आपके पास पेन हो तो पेन में बना सकते हैं, लेकिन मेरे पास तावा है तो हम तावे पर बना रहे हैं। इसमें भी बहुत आसानी से बन जाता है। तो तीन चम्मच हम बेटर इसमें डाल देंगे और इसको हम अच्छे से फैला देंगे। थोड़ा मोटा ही रखेंगे, ज़्यादा पतला नहीं करेंगे। तो इस तरीके से हम फैला देंगे, देख सकते हैं। तो इतना ही मोटा और इतना ही बड़ा रखेंगे, इसको ज़्यादा पतला नहीं करेंगे। तो ये हो चुका है। तो इसका किनारा हम थोड़ा तेल गिरा देते हैं इस तरीके से, ताकि नीचे का हिस्सा भी हमारा अच्छे से पक जाए। तो हम तेल गिरा दिए हैं। अब दो मिनट बाद हम इसे पलटेंगे। तो दो मिनट हो चुका है तो इसको हम पलट देते हैं इस तरीके से। देखिए कितना अच्छा पक चुका है एक तरफ से। तो इसी तरीके से हम दोनों तरफ से उलटते पलटते गोल्डन ब्राउन होने तक इसे पका लेंगे और थोड़ा सा तेल हम और गिरा देते हैं। तो देखिए चार से पाँच मिनट में हम इसको अच्छे से पका लिए हैं, बिल्कुल करारा हो गया है। तो इसको हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और बाकी का भी हम इसी तरीके से पका लेंगे। तो दूसरा भी हम डाल दिए हैं और इसको भी हम थोड़ा देर बाद ही पलटेंगे। तो दो मिनट बाद इसको भी पलट देते हैं, देख सकते हैं ये हो गया है। तो इस तरीके से हम पलट देंगे। तो इसी तरीके से हम बाकी का नाश्ता भी बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो लीजिए हमारा आलू और प्याज का नाश्ता बनकर तैयार हो गया है, देख सकते हैं। तो इसे बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है और ज़्यादा खर्च भी नहीं लगता है और बहुत कम तेल में बनकर तैयार होता है। तो आपको जब कभी इस तरीके का नाश्ता खाने का मन हो तो झटपट से बनाकर खा सकते हैं। इसे बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। तो अगर मेरा रेसिपी आप लोगों को थोड़ा सा भी पसंद आया होगा तो कमेंट में जय श्री राम लिखना ना भूलिएगा। मिलती हूँ फिर से एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।